हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं आपका दोस्त विजय और आज के इस ट्रेनिंग वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी सकुशल होंगे और आने वाले एग्जाम की तैयारी ज़बरदस्त तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों, आप सभी के लिए मैं एक मॉक टेस्ट तैयार कर रहा हूं जो 100 सेट का रहेगा और उसमें शानदार क्वेश्चन रहेंगे, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे और टॉपिक वाइज भी रहेंगे और वो डिजिटल टाइप का रहेगा, मतलब आप जिस तरह एग्जाम देते हैं उसी पैटर्न में रहेगा और सबमिट करेंगे तो आपको रिजल्ट भी दिख जाएगा और सही क्वेश्चन भी दिख जाएंगे। काफ़ी मेहनत कर रहा हूँ, आशा करता हूँ कि 10 जून तक वो तैयार हो जाएंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज चर्चा करते हैं हम डिजिटल बैंकिंग पे एक एमसीक्यू सीरीज़ लेकर आए हूँ आपके साथ और इससे आपकी तैयारी पुख्ता हो जाएगी। अगर आपने मेरे पुराने MCQs नहीं देखे हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी जो सीरीज़ है प्लेलिस्ट बना के डाल दिया हूँ, आप वहाँ visit कर लीजिए और पूरी एमसीक्यू सीरीज़ देख लीजिए। काफ़ी क्वेश्चन आपके 60 टू 70 परसेंट कवर हो जाएंगे। ये आज का पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है जो डिजिटल बैंकिंग से रिलेटेड है। What is the upper limit of UPI transaction? जी हाँ, what is the upper limit of UPI transaction? और आपके ऑप्शन कुछ इस प्रकार हैं, rupees twenty five thousand, rupees fifty thousand, rupees seventy five thousand, rupees one lakh. जी हाँ, यहाँ पूछा गया है यूपीआई का अपर लिमिट कितना है और ये तो बड़ा सरल सा सवाल है, आप सभी जान रहे होंगे क्योंकि आप लोग ट्रांजेक्शन कर रहे होंगे, लेकिन फिर भी मैं बता दूं इसका सही उत्तर है रुपीज़ वन लाख। जी हाँ, यूपीआई ट्रांजेक्शन का अपर लिमिट क्या है, रुपीज़ वन लाख है। तो दोस्तों चलिए बढ़ते हैं, सवाल नंबर दो आपके स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है और सवाल नंबर दो बोल रहा है कि the locked password of Bhim app automatically opens after how many times. मतलब जो भीम ऐप का जो पासवर्ड अगर लॉक हो गया तो वो ऑटोमेटिकली कितने समय के बाद खुलता है और आपके ऑप्शन है twelve hours, twenty four hours, thirty six hours and forty eight hours. जी हाँ दोस्तों, इसका उत्तर आपको पता है तो आप comment सेक्शन में ज़रूर कर दीजिए, नहीं तो मैं इसका सही उत्तर बता दूं, ये है ट्वेंटी फोर आवर्स। जी हाँ, ऑटोमेटिकली ओपन हो जाता है भीम ऐप का अगर लॉक पासवर्ड है तो सही उत्तर होगा ट्वेंटी फोर आवर्स। जी हाँ दोस्तों, बढ़ते हैं सवाल नंबर तीन आपके स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है और सवाल नंबर तीन के अनुसार what is the per day maximum transaction of Bhim app. जी हाँ, पूछा गया भीम ऐप में मैक्सिमम ट्रांजेक्शन पर डे कितना हो सकता है। आपके ऑप्शन है rupees five thousand, rupees ten thousand, rupees fifteen thousand and rupees forty thousand. जी हाँ, भीम ऐप में पर डे मैक्सिमम ट्रांजेक्शन जो होगा वो रुपीज़ फोर्टी थाउजेंड होंगे। चलिए बढ़ते हैं सवाल नंबर चार आपके स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। What are the delivery channel available in IMPS? जी हाँ, इमीडिएट पेमेंट सर्विस के लिए कौन कौन से डिलीवरी चैनल, कौन कौन से माध्यम उपलब्ध हैं और आपके ऑप्शन कुछ इस प्रकार हैं, through SMS channel, through internet channel, through mobile channel and all of the above. जी हाँ, इसका सही उत्तर होगा ऑल ऑफ एबव, क्योंकि ये सभी चैनलों के माध्यम से आईएमपीएस ट्रांजेक्शन किए जा सकते हैं। तो डिलीवरी चैनल अवेलेबल है आईएमपीएस के लिए इन सभी में, क्योंकि एसएमएस के द्वारा भी होता है, इंटरनेट बैंकिंग के द्वारा भी होता है और मोबाइल बैंकिंग के द्वारा भी होता है। तो इसका सही उत्तर होगा ऑल ऑफ एबव। जी हाँ, बढ़ते हैं सवाल नंबर पाँच आपके स्क्रीन पर इस प्रकार है और सवाल नंबर पाँच के अनुसार what is the per transaction limit in star nine nine hash services. जी हाँ, यूएसएसडी एक मैसेज सर्विसेज होते हैं जिससे ट्रांजेक्शन किए जाते हैं, इसको star nine nine hash dial करते हैं तो वो ट्रांजेक्शन फैसिलिटी स्टार्ट होते हैं। तो उसमें पूछा गया है पर ट्रांजेक्शन लिमिट कितना है। आपके ऑप्शन कुछ इस प्रकार हैं, twenty thousand, fifteen thousand, ten thousand and five thousand. जी हाँ, पर ट्रांजेक्शन लिमिट जो है maximum star nine nine hash का है वो फाइव थाउजेंड। जी हाँ, इसका मैक्सिमम है फाइव थाउजेंड। चलिए बढ़ते हैं सवाल नंबर छः आपके स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। सवाल नंबर छः के अनुसार देखते हैं क्या, जी हाँ दोस्तों, सवाल नंबर छः के अनुसार what is the default timeline in UPI to approve a collect request by payer. अगर पेयर से कोई रिक्वेस्ट भेजा गया है उसको अप्रूव करने के लिए कितना समय दिया गया है यूपीआई में। आपके ऑप्शन कुछ इस प्रकार हैं, ten minute, fifteen minute, twenty minute and thirty, thirty minutes. जी हाँ दोस्तों, इसका सही उत्तर है कि अप्रूव करने के लिए जो टाइम है यूपीआई में वो है थर्टी मिनट्स का है। जी हाँ, इसका सही उत्तर है थर्टी मिनट्स। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अब सवाल नंबर सात आपके स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। सवाल नंबर सात के अनुसार while booking IRCTC ticket using internet banking as payment method OTP validation is active for how many times. Option आपके हैं कि जब भी आईआरटीसी में बुकिंग करने जाते हैं इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से जो ओटीपी आता है वो कितने मिनट तक एक्टिव रहता है, और आपके ऑप्शन है sixty second, ninety seconds, hundred second, one twenty seconds. जी हाँ, ये तो आप सब टिकट करते होंगे, जानते होंगे, फिर भी मैं बता दूं इसका सही उत्तर है हंड्रेड सेकेंड तक एक्टिव रहते हैं। जब आईआरटीसी में हम बुकिंग करने जाते हैं और ओटीपी आता है नेट बैंकिंग के माध्यम से तो उसका वैलिडिटी जो है हंड्रेड सेकेंड तक एक्टिव रहता है। तो इसका सही उत्तर होगा हंड्रेड सेकेंड। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं सवाल नंबर आठ आपके स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। What is the maximum transaction limit in IMPS. IMPS में मैक्सिमम ट्रांजैक्शन लिमिट क्या है? आपके ऑप्शन इस प्रकार हैं twenty five thousand, thirty thousand and fifty thousand and one lakh. जी हाँ, आईएमपीएस जो ट्रांजैक्शन लिमिट है वो maximum IMPS transaction limit है वो वन लाख है। जी हाँ, ये पर ट्रांजैक्शन जो है वन लाख है। इसका सही उत्तर है वन लाख। चलिए बढ़ते हैं सवाल नंबर नौ आपके स्क्रीन पर किस प्रकार है। What is the per day transaction limit in IMPS. जी हाँ, आईएमपीएस का पर डे ट्रांजैक्शन लिमिट क्या है? आपके ऑप्शन कुछ इस प्रकार है, rupees fifty thousand, rupees one lakh, rupees one lakh fifty thousand और रुपीज़ टू लैक्स। जी हाँ, पर ट्रांजेक्शन मैक्सिमम लिमिट है एक लाख, लेकिन यहाँ पूछा गया पर डे मैक्सिमम ट्रांजेक्शन, तो इसका सही उत्तर होगा टू लाख। जी हाँ, इसका सही उत्तर होगा टू लाख। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आप सवाल नंबर दस आपके स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। What is N U U P. What is N U U P. N U U P क्या है? के ऑप्शन कुछ इस प्रकार हैं। एन यू यू पी का मतलब पूछा गया, ऑप्शन दिए गए हैं national unilateral unrelated payment, national unified USSD platform, national unstructured unified payment और नेशनल यूनिफाइड यूजर पेमेंट। जी हाँ, यूजर प्लेटफॉर्म, इस तरह के ऑप्शन दिए गए और इसका सही उत्तर है एन यू यू पी को बोलते हैं national unified USSD platform बोलते हैं, यूएसएसडी प्लेटफॉर्म बोलते हैं। यूएसएसडी का भी फुल फॉर्म होता है स्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री सर्विस डाटा। जी हाँ, तो इसका सही उत्तर होगा national unified unstructured Supplementary service data platform. तो ये इसका सही उत्तर होगा बी। चलिए बढ़ते हैं सवाल नंबर 11 आपके स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। What is the India's first payment gateway to launch UPI? India का जो फर्स्ट पेमेंट गेटवे था जो यूपीआई लॉन्च किया है वो कौन था? इसके ऑप्शन कुछ इस प्रकार है, Instamojo, CC Avenue, Razorpay and PayU Money. तो जी हाँ दोस्तों, पहला जो फर्स्ट पेमेंट गेटवे लॉन्च किया था यूपीआई के लिए और इसका सही उत्तर है रेजर पे। जी हाँ, ये रेजर पे सही उत्तर है। चलिए बढ़ते हैं सवाल नंबर 12 आपके स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है कि सवाल नंबर 12 बोलता है कि once a pin of ATM card is blocked due to wrongly entered more than 3 times then it will get automatically unblocked in. अगर किसी एटीएम का पैसा विड्रॉ करते समय जो पिन है हम गलत डाल दिए और 3 बार से ज़्यादा डाल दिए तो वो क्या होता है, ब्लॉक्ड हो जाता है और वो ऑटोमेटिकली अनब्लॉक कब होता है? और आपके ऑप्शन है 12 hours, 24 hours, 38 hours and 48 hours. तो इसका सही उत्तर है 48 आवर्स। जी हाँ, 48 आवर्स में अपने आप अनब्लॉक्ड हो जाता है। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं सवाल नंबर 13 आपके स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। सवाल नंबर 13 में पूछा गया what is the full form of BHIM. जी हाँ, ये भी पूछा गया है, काफ़ी ये एग्जाम्स में आए हैं प्रमोशन एग्जाम में। What is the full form of BHIM और आपके ऑप्शन कुछ इस प्रकार हैं, Bharat immediate for money, Bharat interface for money, Bharat inter related medium for money and Bharat interconnected medium for money. जी हाँ, भीम का फुल फॉर्म पूछा गया है और इसका सही उत्तर होगा भारत इंटरफेस फॉर मनी। तो इसका सही उत्तर है भारत इंटरफेस फॉर मनी। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अब सवाल नंबर 14 आपके स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। Who develop the BHIM app? BHIM app को कौन डेवलप किया है? आपके ऑप्शन है फाइनेंस मिनिस्ट्री, एचसीएल, एनपीसीआई और टीसीएस। जी हाँ, भीम ऐप को डेवलप किया है एनपीसीआई को, इसका सही उत्तर है एनपीसीआई। जी हाँ, national payment corporation of India, ये इसका सही उत्तर है एनपीसीआई। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आप इस वीडियो के अंतिम सवाल पे, 15वें सवाल पे। और 15वें सवाल के अनुसार in UPI system the accounts are fetched using ATM debit card link to the account by entering last how many digits of card. जी हाँ दोस्तों, यूपीआई सिस्टम में जब भी हम अकाउंट को लिंक करते हैं तो उसमें एटीएम कार्ड, डेबिट कार्ड के वो कितने डिजिट उसमें डालने होते हैं, लास्ट के कितने डिजिट डालते हैं। आपके ऑप्शन इस प्रकार हैं, 4 digit, 5 digit, 6 digit and 8 digit. जी हाँ, ये तो बड़ा सरल सा सवाल है, आप लोगों ने सब रजिस्टर किया होगा, तो मैं चाहता हूँ कि इसका उत्तर आप दीजिए। और जी हाँ, फटाफट बता दीजिए कि इसका उत्तर क्या होता है, comment में जाके बता दीजिए कि ये कितने डिजिट का यहाँ डालना पड़ता है। जी हाँ दोस्तों, आशा करता हूँ कि सभी लोग इसका उत्तर जान रहे होंगे। और ये भी सवाल पिछले एग्जाम्स में आए थे कि कितने डिजिट यहाँ डालने पड़ते हैं यूपीआई से अपने अकाउंट को लिंक करने के लिए, एटीएम कार्ड के लास्ट कितने डिजिट के लिए। तो चलिए इसका उत्तर आप comment करके बता दीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, ये थे कुछ 15 सवाल जो डिजिटल बैंकिंग पर आधारित थे, IT product से रिलेटेड मुख्य मुख्य बातें यहाँ पर सवालों के रूप में हमने चर्चा करी। आशा करता हूँ कि ये वीडियो देखकर आपको कॉन्फिडेंस आया होगा और आपको जानकारी भी मिला होगा। वैसे तो आप सभी जानते हैं सरल टॉपिक था ये, लेकिन फिर भी आपका अभ्यास हो गया इस वीडियो के माध्यम से। जी हाँ दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसको लाइक कर दीजिए, चैनल में नए आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं बैंक के प्रमोशन और इंटरव्यू से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख लीजिएगा, एमसीक्यू सीरीज़ का मैंने प्लेलिस्ट बना दिया है, आपको उसमें अभ्यास करने में मदद मिलेगी। और मैंने जैसे ही बताया मॉक टेस्ट बना रहा हूँ, काफ़ी मेहनत करके मॉक टेस्ट बना रहा हूँ। सौ बेहतरीन मॉक टेस्ट बनाने में लगा हूँ जो आप काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जिन साथियों को ज़रूरत होगी उनको बिल्कुल दे दिया जाएगा, जिससे आपका अभ्यास बड़ा मजबूत हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आप सभी की सकुशलता की कामना करते हुए आपसे विदा लेता हूँ। फिर मुलाकात होगी अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए आपका धन्यवाद, नमस्कार, thank you so much.